कुरुपुरी बिंडी बनाने के लिए हमें बिंडी जाहिए बिंडी को हमने लंबा लंबा पतला पतला कट किया है इसको एक्दम पतला लंबा कट करना है यह सारी बिंडी ऐसे कट करके तो दिखाती हूँ अब भी इसे हम एक बाउल में शिफ्ट करेंगे एक बाउल लिया मैंने इसमें हम सारी बिंडी डालेंगे जितना हो सके उतना बीज निकाल देना अब यह जितनी भी बीज बजीर में प्यक्क होगी यह मनें बिंडी सारी शिफ्ट करेंग एक बाउल में अब इसमें मसाले लिए में डालेंगे एक चम्मत डाट ने आर्पका पाट भूंद करे चाहेँ आर्पने 직ने हुध जो डॉट एक टेबिल स्कुछ उपल एकश्पुं चावल काता लिएक अब डो टेबिल स्कूर रूप ये आप इसपने बेट रीरेंद डालाय एक recipes में मसालेंगे यह बने हाफ टीस्पूल लाइल मिच्ट पॉडर लिया है और हल्दी पॉडर भी हाफ टीस्पूल मसाले आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हो गरम मसाला और धनिया पॉडर सब हाफ आप टीस्पून लिया है थोड़ा सा आम चुब डालेंगे और इसमें यह अब यह सब चीजों को हमें मिक्स करना अगर आपको मिक्शर थोड़ा ड्राय लगें चिपक अगर पाइंडिक नहीं हो रही है तो इसमें आप थोड़ा सा पानी स्प्रिंकल करना अच्छे से पूरा हम इसे कोट कर लेंगे बिंडी को यह मारा कोट हो गया अभी से हमें डी इसमें लग गए हैं अभी इसे हम डीप फ्राय करेंगे तेल लिया है तेल गरम करने रखा हम इने अभी चित्ती भी भींटी है इसको हमें फ्राय करना है अच्छा सा क्रिस्पी क्रंची होने तक इसे हमें फ्राय करना है बीच बीच में इसको मिक्स करन करते रहें कि यह हमारी हो गई है फ्राय इसको हम निकालते हैं बाकी सारी भिंडी में फ्राय करके आपको प्लेटिंग करके दिखाते हैं अच्छी परफेक्ट हमारी कुर्कुरी भिंडी बनी है और क्या कलर आये इसमें और एकदम क्रंची बनी है तो इसे बनाईए एंजॉय किये ताल जावल के साथ परफेक्ट रेसिपी है इसे एंजॉय करिए और मेरे साथ कमेंट में शेयर करके बताईए आपको कैसी लगी शदिये मिलते हैं नेक्स वीडियो में